Uttarakhand में संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश सरकार बड़ी पहल कर रही है। Uttarakhand में अब निजी स्कूलों में अब सरकारी स्कूलों की तर्ज पर संस्कृत शिक्षा को अनिवार्य रूप में पढ़ाया जाएगा। जल्द ही इसके लिए शासनादेश जारी कर दिया जाएगा। संस्कृत शिक्षा को लेकर सरकार के इस कदम से संबंधित विषय के बेरोजगार शिक्षकों को अवसर मिलेगा। प्रदेश के विद्यालय शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने कहा कि संस्कृत को सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के स्कूलों के लिए भी अनिवार्य किया जाएगा। प्रदेश के सभी प्राइवेट स्कूलों में कक्षा तीन से लेकर आठ तक संस्कृत पढ़ाना अनिवार्य किया जा रहा है। संस्कृत को स्कूलों में पढ़ाए जाने के साथ ही समस्त सरकारी स्कूलों के नाम हिंदी के नाम से ही संस्कृत में भी लिखे जाएंगे और प्रदेश सरकार के निर्देश का पालन न करने वाले स्कूलों की मान्यता समाप्त करने संबंधी कार्यवाही की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि संस्कृत शिक्षा को स्कूलों में पढ़ाए जाने से द्वितीय राजभाषा को बढ़ावा मिलेगा।
संस्कृत देवभूमि Uttarakhand की द्वितीय राजभाषा है। इसको दृष्टिगत रखते हुए हमने यह निर्णय लिया है कि प्रदेश के समस्त राजकीय तथा प्राइवेट विद्यालयों में कक्षा तीन से आठ तक संस्कृत को अनिवार्य विषय के रूप में पढ़ाया जाएगा।
शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने शासनादेश जारी करने के शिक्षा सचिवालय को निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में पंचायत, युवा कल्याण, खेल, विद्यालयी शिक्षा और संस्कृत शिक्षा में बोर्ड लेखन और आमंत्रण पत्र हिंदी के साथ ही संस्कृत में प्रकाशित होंगे। पंजाब केसरी टीवी के लिए Dehradun से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।